रूस और Ukraine के बीच चल रहे युद्ध में सबसे चर्चित घटना रही है bucha की। bucha में हुए युद्ध में Ukraine ने रूस पर जनसंहार का आरोप लगाया है। हम bucha शहर में मौजूद हैं, जो कि Kyiv, जो कि Ukraine की राजधानी, उसका एक सैटेलाइट शहर है bucha शहर। और bucha शहर में ये जो आप चर्च देख रहे हैं, इस चर्च के ठीक पीछे जो ग्रेवयार्ड है, यहाँ लगातार शवों को दफनाने का सिलसिला जारी है। पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर शव दफनाए जा, जा रहे थे। दरअसल रूस और Ukraine के युद्ध के बीच यहाँ कथित तौर पर 1200 लोगों की मौत हुई और 1200 लोगों में से अधिकतर लोगों के शवों को यहाँ पर दफनाया गया। लेकिन आज घटनाक्रम बदला है, चूंकि Ukraine ने रूस पर आरोप लगाया है कि रूस ने जनसंहार किया है, वॉर क्राइम किया हुआ है और युद्ध नियमों का उल्लंघन किया है। ऐसे पर आरोप लगाया कि bucha के आम लोगों को रूस ने निशाना बनाया, उन्हें प्रताड़ित किया और उन्हें मारा। ऐसे पर इन शवों को जो कि पहले दफनाया गया था, उन शवों को एक बार फिर से निकाला जा रहा है। इसकी वजह यह है कि एक बार शवों को निकालकर उनकी पहचान किया जा सके, साथ ही साथ फॉरेंसिक जांच या जांच में यह पता लगाया जा सके कि आखिरकार किस वजह से इन नागरिकों की मौत हुई। क्या वाकई में गन शॉट से उनकी मौत हुई, ब्लास्ट में उनकी मौत हुई, या फिर उनके साथ यातनाएं दी गई और यातना की वजह से उनकी मौत हुई। इसीलिए इन शवों को एक बार फिर से निकाला जा रहा है और इसके जांच के लिए खुद यूरोपियन यूनियन के सदस्य, साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय मीडिया का एक बड़ा जमावड़ा आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पहुंची हुई है और सभी के सामने शवों को निकाला जा रहा है। और कुछ लोग जो जिन्होंने अपने परिजनों को नहीं देख पाए थे, उनके शवों को यहाँ दफना दिया गया था। एक बार फिर से शवों को यहाँ से निकाल कर उनको दिखाया जाएगा, उनकी पहचान की जाएगी और साथ ही साथ जांच में यह स्पष्ट हो पाएगा कि आखिरकार ये जो मौतें हुई हैं उसकी वजह क्या रही है। क्या वाकई में यातनाएं दी गई थी या फिर गन शॉट से या फिर आ, कोई अत्याचार किया गया था। वाकई में जिस प्रकार का आरोप Ukraine ने रूस पर लगाया है कि वॉर क्राइम किया गया, वाकई में इसी वजह से ये मौतें हुई हैं। एक आंकड़े के मुताबिक 1200 से अधिक लोगों की मौत इस bucha शहर में हुई और चार सौ बावन लोगों के शव यहाँ इस यहाँ पर दफनाए गए हैं कब्रगाह में। और फिलहाल शवों को निकालने का काम जारी है। यूरोपियन यूनियन के सदस्य यहाँ पर पहुंचे सदस्य यहाँ पर पहुंचे।